विद्यार्थियों, आज हम कक्षा 12 Hindi की पाठ्यपुस्तक अंतरा भाग दो के काव्यखंड के अध्याय एक में वर्णित देवसेना का गीत तथा कार्नेलिया का गीत के रचनाकार कवि जयशंकर प्रसाद का परिचय प्राप्त करने जा रहे हैं। हम इनके व्यक्तित्व के बारे में, इनके कृतित्व के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। कवि जयशंकर प्रसाद का जन्म सन अठारह सौ नवासी ईस्वी में काशी में हुआ। जयशंकर प्रसाद छायावाद के आधार स्तंभ कवियों में से एक हैं। आइए इनका परिचय प्राप्त करते हैं। जयशंकर प्रसाद का जन्म सन अठारह सौ नवासी ईस्वी में काशी में हुआ। जयशंकर प्रसाद का जन्म काशी में सन अठारह सौ नवासी ईस्वी में हुआ। छायावाद का कालखंड 1918 से 1936 तक माना जाता है। Hindi साहित्य के आधुनिक चरण में द्विवेदी युग के पश्चात Hindi काव्य की जो धारा विषय वस्तु की दृष्टि से स्वच्छंद प्रेम भावना, प्रकृति में मानवीय क्रियाकलापों तथा भाव व्यापारों के आरोपण और कला की दृष्टि से लाक्षणिकता प्रधान नवीन अभिव्यंजना पद्धति को लेकर जो धारा चली उसे हम छायावाद कहते हैं। छायावाद में Hindi साहित्य का जो आधुनिक चरण जिसमें द्विवेदी युग समाप्त हुआ, उसके पश्चात Hindi काव्य की जो धारा विषय वस्तु की दृष्टि से आगे बढ़ी, उसमें स्वच्छंद प्रेम भावना, प्रकृति में मानवीय क्रियाकलापों का विशेष रूप से चित्रण करना तथा भाव व्यापारों का आरोपण करने के साथ-साथ कला की दृष्टि से लाक्षणिकता प्रधान नवीन अभिव्यंजना पद्धति को लेकर जो भावधारा चली उसे हम छायावाद के नाम से जानते हैं। प्रकृति के चेतना के आरोप को भी छायावाद कहा जाता है। छायावाद एक ऐसी पद्धति है जिसमें सामान्य रूप से जो बात कही जा रही है उसका लाक्षणिक और व्यंजनात्मक अर्थ हमें प्राप्त होता है। छायावाद के प्रमुख कवि हैं जयशंकर प्रसाद, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, सुमित्रा नंदन पंत और कवयित्री महादेवी वर्मा। छायावाद का जो समय है, जो कालखंड है, वो 1918 से 1936 तक का समय, 1918 से 1936 तक का समय छायावाद का समय माना जाता है।
जयशंकर प्रसाद के अनुसार छायावाद की व्याख्या इस प्रकार की जाती है। छायावाद की व्याख्या करते हुए जयशंकर प्रसाद कहते हैं, छायावाद कविता वाणी का वह लावण्य है जो स्वयं में मोती के पानी जैसी छाया, तरलता और युवती के लज्जाभूषण जैसी श्री से संयुक्त होता है। यह तरल छाया और लज्जा श्री ही छायावाद कवि की वाणी का सौंदर्य है। छायावाद को व्याख्यात करते हुए, इसकी व्याख्या प्रस्तुत करते हुए जयशंकर प्रसाद कहते हैं कि छायावाद कविता वाणी का वह लावण्य है जो स्वयं में मोती के पानी जैसी छाया, तरलता और युवती के लज्जाभूषण जैसी श्री से संयुक्त होता है। यह तरल छाया और लज्जा श्री ही छायावादी कवि की वाणी का प्रमुख सौंदर्य होता है। छायावादी कवि जयशंकर प्रसाद विद्यालयी शिक्षा केवल आठवीं कक्षा तक ही प्राप्त कर पाए थे, किंतु स्वाध्याय द्वारा उन्होंने संस्कृत, पाली, उर्दू और अंग्रेजी भाषाओं तथा साहित्य का गहन अध्ययन किया। छायावादी कवि जयशंकर प्रसाद जैसा कि विद्यालयी शिक्षा केवल आठवीं तक ही प्राप्त कर पाए थे और वे उन्होंने स्वाध्याय के द्वारा ही संस्कृत, पाली, उर्दू और अंग्रेजी जैसी भाषाओं को पढ़ा, समझा और साहित्य का गहन अध्ययन भी आपने किया। इतिहास, दर्शन, धर्मशास्त्र और पुरातत्व के वे प्रकांड विद्वान माने जाते हैं। इतिहास, दर्शन, धर्मशास्त्र और पुरातत्व के वे प्रकांड विद्वान थे। आप आधुनिक कविता की छायावादी प्रवृत्ति के आधार स्तंभ कवियों में माने जाते हैं। छायावादी प्रवृत्ति के जो चार महत्वपूर्ण कवि हैं, जयशंकर प्रसाद, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, सुमित्रा नंदन पंत और कवयित्री महादेवी वर्मा। तो आप आधुनिक कविता की छायावादी प्रवृत्ति के आधार स्तंभ कवि माने जाते हैं। आपकी रचनाओं में राष्ट्रवाद का स्वर प्रमुखता से गुंजायमान होता है। राष्ट्रवाद का स्वर गुंजायमान करने वाले महत्वपूर्ण कवि के रूप में आपकी पहचान है। आप करुणा, सौंदर्य और प्रेम के चित्रकार कवि माने जाते हैं। आपकी रचनाओं में भारतीय संस्कृति की मनोरम तथा गरिमामय प्रतिष्ठा हुई है। आपने अपनी रचनाओं के माध्यम से भारतीय संस्कृति की मनोरम और गरिमामय प्रतिष्ठा सुनिश्चित की है। प्रसाद जी मानवतावादी आशा और उत्साह की प्रेरणा देने वाले साहित्यकार थे।
मानवतावादी आशा और उत्साह, आशा और उत्साह की प्रेरणा देने वाले साहित्यकार के रूप में हम जयशंकर प्रसाद जी का नाम प्रमुखता से ले सकते हैं। आप अत्यंत सौम्य, शांत एवं गंभीर प्रकृति के व्यक्तित्व थे। बहुमुखी प्रतिभा के धनी, जिनकी, जिनके व्यक्तित्व में शांत, सौम्य और गंभीरता विशेष रूप से हमें आकर्षित करती है, हमें प्रभावित करती है। आप इस प्रकार सौम्य, शांत और गंभीर प्रकृति के व्यक्ति थे। वे परनिंदा एवं आत्मस्तुति दोनों से ही सदा दूर रहते थे। दूसरों की निंदा करना उन्हें अच्छा नहीं लगता था, तो साथ ही साथ वे आत्मस्तुति से भी दूर रहा करते थे। वे बहुमुखी प्रतिभा के धनी व्यक्ति थे। मूलतः वे कवि थे, लेकिन उन्होंने नाटक भी लिखे, उपन्यास भी लिखे, कहानी, निबंध आदि अनेक साहित्यिक विधाओं में उच्च कोटि की रचनाओं का सृजन किया। मूलतः वे कवि थे, लेकिन उन्होंने नाटक भी लिखे, उपन्यास भी लिखे, कहानी भी लिखी, निबंध आदि अनेक साहित्यिक विधाओं में उन्होंने जो रचनाएं की वे उच्च कोटि की रचनाएं थी। आपने उच्च कोटि की रचनाओं का सृजन किया, नाटक लिखे, उपन्यास लिखे, कहानी लिखी, निबंध आदि साहित्यिक विधाओं के माध्यम से आपने उच्च कोटि की रचनाएं साहित्य जगत को प्रदान की है। प्रसाद साहित्य में राष्ट्रीय जागरण का स्वर प्रमुखता लिए हुए है। संपूर्ण साहित्य में, विशेषकर नाटकों में प्राचीन भारतीय संस्कृति के गौरव के माध्यम से प्रसाद जी ने यह काम किया है। आपने अपने नाटकों के माध्यम से संपूर्ण साहित्य में विशेषकर अपने नाटकों के माध्यम से आपने प्राचीन भारतीय संस्कृति के गौरव के माध्यम से यह काम किया है। उनकी कविताओं, उनकी कहानियों में भारतीय संस्कृति और जीवन मूल्यों की जीवंत झलक हमें देखने को मिलती है। प्रसाद ने कविता के साथ नाटक, उपन्यास, कहानी, संग्रह, निबंध आदि अनेक साहित्यिक विधाओं में लेखन कार्य किया है। जयशंकर प्रसाद की प्रमुख रचनाएं इस प्रकार से है। उन्होंने जो नाटक लिखे उनमें अजात शत्रु, स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त, राजश्री, ध्रुव स्वामिनी प्रमुख है। हमारी पाठ्यपुस्तक में देवसेना का गीत जो हम पढ़ेंगे वह इनके नाटक स्कंदगुप्त से लिया गया है। स्कंदगुप्त से देवसेना का गीत लिया गया है। हमारी पाठ्यपुस्तक में ही कार्नेलिया का गीत भी शामिल किया गया है, जिसे इनके द्वारा रचित नाटक चंद्रगुप्त से लिया गया है।
इस प्रकार से इन्होंने जो उपन्यास लिखे उसमें कंकाल, तितली, इरावती, यह इरावती उनका अपूर्ण उपन्यास है। कहानी संग्रह जो आपने रचे हैं उसमें आंधी, इंद्रजाल, छाया, प्रतिध्वनि और आकाशदीप प्रमुख हैं। निबंध संग्रह जो आपने रचे हैं उनमें काव्य और कला तथा अन्य निबंध प्रमुख है। आप द्वारा रचित कविताओं में झरना, आंसू, लहर, कामायनी, कानन कुसुम और प्रेम पथिक प्रमुख है। आपका निधन, महान साहित्यकार जयशंकर प्रसाद का निधन सन 1937 ईस्वी में हुआ। आपने बहुत कम समय तक इस धरती पर अपना जीवन जिया, लेकिन जितना भी जीवन आपने जिया बहुत उल्लेखनीय जीवन जिया और आपने साहित्य को अपनी अमर कृतियों के माध्यम से, अपनी काल जी कालजयी रचनाओं के माध्यम से अलंकृत किया, सुशोभित किया। देवसेना का गीत के बारे में हम कुछ चर्चा कर रहे हैं। देवसेना का गीत जयशंकर प्रसाद के स्कंद गुप्त नाटक से लिया गया है। देवसेना मालवा के राजा बंधु वर्मा की बहन है। मालवा का राजा, उनका नाम है बंधु वर्मा। माल, मालव के राजा, मालव के राजा बंधु वर्मा की बहन देवसेना हूणों के आक्रमण से आर्यावर्त संकट में है। बंधु वर्मा सहित उस परिवार के सभी लोगों को वीरगति प्राप्त होती है। वीरगति प्राप्त होने के पश्चात उस परिवार में बची हुई देवसेना अपने भाई के स्वप्नों को साकार करने के लिए और राष्ट्र सेवा करने के लिए राष्ट्र सेवा का व्रत लिए हुए है। वह राष्ट्र सेवा का व्रत ले लेती है। देवसेना जो मालव के राजा है बंधु वर्मा, उनकी बहन है। हूणों के आक्रमण से आर्यावर्त पूरी तरह संकट में है। बंधु वर्मा सहित उस परिवार के सभी लोग वीरगति को प्राप्त हो गए। शेष बची देवसेना। देवसेना ने अपने भाई के स्वप्नों को साकार करने के लिए और राष्ट्र सेवा करने के लिए राष्ट्र सेवा का व्रत लिया हुआ है। जीवन में देवसेना को स्कंदगुप्त की चाह थी। जीवन में देवसेना ने स्कंदगुप्त से प्रेम किया था, किंतु स्कंदगुप्त मालव के धन कुबेर की कन्या विजया का स्वप्न देखते थे, लेकिन जो स्कंदगुप्त है वह मालव के धन कुबेर की कन्या जिसका नाम था विजया, उसका स्वप्न देखा करते थे। वे उसके साथ में प्रेम में बंधे हुए थे। जीवन के अंतिम मोड़ पर स्कंदगुप्त देवसेना को पाना चाहता है, किंतु देवसेना तब तक वृद्ध पर्णदत्त के साथ आश्रम में गाना गाकर भीख मांगती है और महादेवी की समाधि परिष्कृत करती है।
जीवन के अंतिम मोड़ पर स्कंदगुप्त देवसेना के समक्ष प्रणय निवेदन करता है। वह उसे पाना चाहता है, लेकिन जीवन के आखिरी पड़ाव पर वह स्कंदगुप्त के प्रणय निवेदन को अस्वीकार कर देती है और इस प्रकार से वह तब वह वृद्ध पर्णदत्त के साथ आश्रम में गाना गाकर भीख मांगती है तथा महादेवी की समाधि पुरस्कृत करती है। स्कंदगुप्त के अनुनय विनय पर जब वह तैयार नहीं होती तो स्कंदगुप्त आजीवन कुंवारा रहने का व्रत ले लेता है। स्कंदगुप्त उससे देवसेना से बहुत अनुनय विनय करता है अपने प्रणय निवेदन के साथ साथ कि उसके प्रणय निवेदन को स्वीकार कर लिया जाए, लेकिन देवसेना इस बात के लिए तैयार नहीं होती है। तब स्कंदगुप्त आजीवन कुंवारा रहने का व्रत ले लेता है। इधर देवसेना कहती है, इधर देवसेना कहती है, हृदय की कोमल कल्पना सोजा, हृदय की कोमल कल्पना सोजा, जीवन में जिसकी संभावना नहीं, जिसे द्वार पर आए हुए लौटा दिया था, उसके लिए पुकार मचाना क्या तेरे लिए अच्छी बात है? जिसे द्वार पर आए हुए लौटा दिया था, उसके लिए पुकार मचाना क्या तेरे लिए अच्छी बात है? आज जीवन के भावी सुख, आशा और आकांक्षा सबसे मैं विदा लेती हूँ। आज जीवन के भावी सुख, आशा और आकांक्षा सबसे मैं विदा लेती हूँ। तब वह गीत गाती है, आह वेदना मिली विदाई। और इस प्रकार देवसेना विदाई गीत गाती है, वेदना से भरा हुआ, वेदना से भरा हुआ गीत विदाई, आह वेदना मिली विदाई। देवसेना का गीत कविता में देवसेना अपने जीवन पर दृष्टिपात करते हुए अपने अनुभवों में, अपने जीवन के अनुभवों में अर्जित वेदनामय क्षणों को याद कर रही है, उन क्षणों को याद कर रही है जिन क्षणों के द्वारा उसका हृदय वेदना से भर जाता है। जीवन के इस मोड़ पर अर्थात जीवन संध्या की बेला में वह अपने यौवन के क्रियाकलापों को याद भी कर रही है। अपने जीवन के क्रियाकलापों को वह अपने जीवन के इस मोड़ पर अर्थात जीवन की संध्या बेला पर वह याद भी कर रही है। वह अपने यौवन के क्रियाकलापों को भ्रमवश किए गए कर्मों की श्रेणी में ही रख रही है और उस समय की गई नादानियों के पश्चाताप स्वरूप उसकी आंखों से आंसू की अजस्र धारा लगातार बहती जा रही है।
और उसके बचपन में उसके द्वारा जो नादानियां की गई है, उन नादानियों के कारण से वह पश्चाताप करती हुई अपने हृदय के भावों को अभिव्यक्त कर रही है और उस समय की नादानियों के पश्चाताप स्वरूप उसकी आंखों से आंसू की अजस्र धारा निरंतर लगातार बह रही है, लगातार धारा बह रही है आंसुओं की। अपने आसपास उसे सबकी प्यासी निगाहें ही दिखाई पड़ती है। देवसेना को अपने यौवन काल में अपने आसपास सबकी निगाहें उसे प्यासी ही, कामुकता से भरी हुई ही लगती है और वह स्वयं को इनसे बचाने की कोशिश करती है और वह स्वयं को इन प्यासी और कामुकता से भरी हुई कुदृष्टियों से बचाने का प्रयास करती है। फिर भी जो उसके जीवन की पूंजी है, फिर भी जो उसने जीवन भर कमाया है, जो उसके जीवन की पूंजी है, सारी कमाई है, वह उसे बचा नहीं सकी। यही विडंबना है और यही वेदना है। प्रलय स्वयं देवसेना के जीवन रथ पर सवार है। हम देखते हैं कि देवसेना का जीवन विभिन्न प्रकार के कष्टों, दुखों और वेदनाओं से भरा हुआ है। प्रलय उसके जीवन रथ पर सवार है। वह अपनी द्रुतमान दुर्बलताओं और हारने की निश्चितता के बावजूद प्रलय से लोहा लेती रहती है। उसको पता है कि उस वह दुर्बल है और वह प्रलय से संघर्ष के दौरान हार जाएगी। ऐसा होने के बावजूद भी प्रलय स्वयं देवसेना के जीवन रथ पर सवार है। वह अपनी द्रुतमान दुर्बलताओं, उसे अपनी दुर्बलताओं की जानकारी भी है, उसे यह भी पता है कि हारना उसके लिए बिल्कुल निश्चित है। इतना होने के बावजूद भी वह प्रलय से लोहा लेती रहती है, वह प्रलय के साथ संघर्षरत रहती है, प्रलय के साथ में संघर्ष करती रहती है। गीत के शिल्प में रची गई यह कविता वेदना के क्षणों में मनुष्य और प्रकृति के संबंधों को भी व्यक्त करती चलती है। प्रिय विद्यार्थियों, आज हमने साहित्यकार कवि जयशंकर प्रसाद का परिचय प्राप्त किया है। इनके व्यक्तित्व के बारे में, इनके कृतित्व के बारे में हमने बहुत अच्छी तरह से जान लिया है। अगले वीडियो में हम कवि जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित रचना देवसेना का गीत लेकर आपके सम्मुख शीघ्र ही उपस्थित होंगे। तब तक नमस्कार।